वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं चार इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। पहली इन्फॉर्मेशन ये है कि यूट्यूब के अलावा किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हम नहीं है, like Instagram, Twitter and Facebook. Second information ये है कि आप हमारा जो Telegram Channel है, काफ़ी लोगों ने फेक बना के रखा हुआ है, तो आप लोग कभी भी सर्च करके ज्वाइन मत करिए, हमेशा यूट्यूब के वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप ज्वाइन करिए। थर्ड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये कि हमारी कोई भी ऑफलाइन क्लासेस नहीं है। कुछ हमारे ही स्टूडेंट, कुछ अदर लोग हमारा नाम यूज करते हैं, वो स्कैम करते हैं, बाकी बाद में लोग हमसे सीखने के लिए आते हैं, वो हमें बताते हैं। तो हमारी कोई भी ऑफलाइन क्लासेस नहीं है, हमारी ओनली ऑनलाइन क्लासेस है, उन स्केप में आप मत फंसिए। फोर्थ इन्फॉर्मेशन ये है कि हम जो भी ट्रेड्स देते हैं उसको प्रॉपर price action फॉलो करके एंड प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट करके आप ट्रेड करिए। हमारा pure motive pure education provide करना। थैंक यू, वीडियो शुरू करते हैं।
सबको। ओके, गुड इवनिंग सभी को। एंड हम NIFTY एंड BankNIFTY का एनालिसिस करेंगे। एंड आज का जैसा मार्केट है, बहुत बार मार्केट ऐसा रहता है, तो ऐसे मार्केट में आपको कैसे बचना है वो तरीका हम डिस्कस करेंगे। डीएलएफ मैंने आपको दो दिन पहले, मीन्स आपको दो दिन मीन्स आज का दिन भी हो गया, कल मॉर्निंग के अंदर मार्केट खुलने से पहले पब्लिक वाले ग्रुप में बताया था कि डीएलएफ में अगर नॉर्मल ओपनिंग हो तो आजकल में, क्योंकि स्विंग ट्रेडिंग के लिए अभी भी ये पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए एक अच्छा स्टॉक है, तो नॉर्मल ओपनिंग हो तो आपको क्या करना है, ले लेना है। एंड ऑप्शंस का ट्रेड भी बताया था ग्रुप में,
Yes sir.
देखिए वो सोलह रुपए वाली कॉल पता कहाँ चली गई आज, चौंतीस पैंतीस चली गई, मीन्स ऑलमोस्ट डबल से भी ज्यादा हो गया था जो जाना था। अब इसको ओपन होने तो फिर हम देखते हैं कि इसमें ऐसा क्यों हुआ, वो जानेंगे। NIFTY एंड BankNIFTY का एनालिसिस करेंगे। ओके, एक मिनट रुको जरा। ओके, फुल स्क्रीन हो गया अभी। तो डीएलएफ जो मैंने बताया था आप लोगों को, वो यही बताया था। कहां पे, ये जो आपका डेली कैंडल है, मीन्स आपका ब्रेकआउट होने से पहले मैंने आपको बताया था। अगर ये फोर आवर का चार्ट देखेंगे थोड़ा सा, पता नहीं ट्रेडिंग व्यू का इश्यू है क्या है, ये आपका यहाँ से नेगेटिव ट्रेंड लाइन था। एंड प्राइस चार घंटे की दो ही कैंडल बनती है, छह घंटे पंद्रह मिनट मार्केट चलता है। तो आपका कल दो कैंडल बनी, आज दो कैंडल बनी। एंड आपको मैंने कल मॉर्निंग के अंदर पब्लिक वाले ग्रुप में कितने आठ साढ़े आठ बजे बताया था मार्केट खुलने से पहले, ब्रेकआउट होने से पहले एडवांस में, कि डीएलएफ नॉर्मल ओपनिंग होता है एंड गैप डाउन ओपनिंग अगर होता है तो बिल्कुल बाई करना है एंड प्राइस अच्छा खासा ऊपर के साइड जाएगा एंड अच्छा खासा टारगेट हो गया। एंड स्विंग ट्रेडिंग के लिए एंड पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए भी, पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए तो बहुत दूर है, मीन्स मार्केट काफी ऊपर जा सकता है। अगर इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो स्ट्रक्चर क्या है, देखिए ध्यान से देखिए स्ट्रक्चर, इस सप्लाई के ऊपर पहली बार क्लोज हुआ। मींस अगर थ्री मंथ्स का जोन देखोगे तो इस सप्लाई के ऊपर पहली बार क्लोज हुआ 435 के ऊपर कब? 2023 के अंदर। आपके फ़र्स्ट क्वार्टर के मींस फ़र्स्ट क्वार्टर खत्म होने के बाद अप्रैल के अंदर बिगिनिंग में। एंड इसके टारगेट ऊपर की साइड काफ़ी है, साढ़े छह सौ, सात सौ, आठ सौ मीन्स ये इवन एक हज़ार तक जा सकता है। इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे क्योंकि पोजिशनल एनालिसिस हम डीप में बाद में करते हैं। एंड डे नेटवर्क का भी बताना है क्योंकि उसमें भी कुछ अच्छा खासा मुझे price action दिख रहा है, वो हम एक्सप्लेन करेंगे लाइव क्लास के अंदर, क्योंकि बहुत ही डेप्थ में जाना पड़ेगा। हम बात कर लेते हैं यहाँ पे किसकी, NIFTY एंड बैंक NIFTY की। तो जो मैंने कल बोला था कि आपका मार्केट जिस तरीके से रिएक्ट होता है, जो लेवल्स बताए थे डॉट डॉट वहीं से एक रेंज के अंदर मार्केट रहा है, मार्केट कहीं गया नहीं है। भारतीय ट्रेडिंग व्यू का इश्यू आ रहा है ना अभी, खुलने में काफी लेट हो रहा है। ओके, तो लास्ट में कैंडल जो है क्लोज जो है, आपको लगता है कि आपका एक अच्छी कैंडल क्लोज हुई है, बट आपका ढाई बजे तक कैंडल कहाँ तक थी? आप पंद्रह मिनट के तीस मिनट का चार्ट देखिए, तीस मिनट का चार्ट मैं क्यों देखने के लिए बोल रहा हूँ एंड पंद्रह मिनट का क्यों देखना है, आपको दोनों चीजें मैं एक्सप्लेन करूँगा। अब आप क्या करिए, तीस मिनट का चार्ट देखिए, मार्केट खुला कहाँ पे? यहाँ पे, यहाँ पे खुला, क्लियर है सभी को? ये फर्स्ट फर्स्ट थर्टी मिनट की कैंडल है। जो भी डे ट्रेड करे, जो भी डे ट्रेड रिटेल ट्रेडर कर रहा है, एक बेसिक्स बता रहा हूं, इसको कभी भी भूलना नहीं है, गोल्डन रूल है। फर्स्ट थर्टी मिनट्स की कैंडल के अंदर अगर मार्केट है तो वो बहुत ही नैरो रेंज है, उसके अंदर आपको कुछ बनेगा नहीं पैसा। जब तक उस रेंज को ब्रेक आउट या ब्रेक डाउन नहीं करता है, उसके नीचे सस्टेन नहीं होता है, तब तक आपको मूवमेंट नहीं मिलेगा, आपका सारा पैसा क्या होगा, चला जाएगा। देखिए जिसने भी बारह सवा बारह तक ट्रेडिंग करने की कोशिश करी होगी, आप देखिए किसी को कुछ भी नहीं बना, मीन्स थोड़ा सा ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, फिर किसी ने अगर कुछ करके हिम्मत भी लिया होगा, फिर यहाँ पे बना है, फिर दोबारा उसी को रेजिस्टेंस लिया, फिर बना है। कहने का मतलब फर्स्ट थर्टी मिनट्स की कैंडल की रेंज जब तक अगर रेंज के अंदर मार्केट है तो आपको ट्रेड नहीं करना, उस दिन अवॉइड करना। जैसे ये दिन देख लीजिए, जैसे आपका इस दिन देख लीजिए, पहले थर्टी मिनट्स मीन्स आपका ऑलमोस्ट टू आवर्स मार्केट पहले रेंज में रहा, फिर ब्रेकआउट किया। तो जब तक फर्स्ट थर्टी मिनट्स की रेंज में अगर मार्केट रहता है तो आपको कभी भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करना, डे ट्रेड अवॉइड करना है, क्योंकि ट्रेडिंग के अकॉर्डिंग आपको टारगेट्स नहीं मिलेंगे। क्लियर है? जैसे इस रेंज का ब्रेकडाउन हुआ एंड ब्रेकडाउन होने के बाद अगेन रिटेस्ट हुआ, फिर आपको एक अच्छा क्वालिटी ट्रेड सेटअप मिला। सेम यहाँ पे देखिए फर्स्ट थर्टी मिनट के के अंदर आपका प्राइस रहा। तो रिटेल ट्रेडर क्या होता है, फर्स्ट थर्टी मिनट के पहले पंद्रह मिनट के दो कैंडल के अंदर वॉलेटिलिटी ब्रीच हो जाती है एंड होने करने के लिए कुछ रहता नहीं है। एंड रिटेल ट्रेडर को लैक ऑफ नॉलेज की वजह से क्या होता है कि उसके बाद मार्केट जो है रेंज में चला जाता है, कहने का मतलब प्राइस उसके अंदर ही रहता है, नैरो रेंज में शिफ्ट हो जाता है। तो उतने में अब मूव करेगा, अब मूव करेगा, दो घंटे तक इधर उधर करके काफी पैसा गंवा देते हैं। जब मूवमेंट आता है तो या तो पैसा नहीं बचता या फिर उसको कर, ट्रेड करने की हिम्मत नहीं रहती। तो हमेशा फर्स्ट थर्टी मिनट्स को देखिए कि वो ट्रेड करने लायक है या नहीं है, इंपॉर्टेंट है ना ये। सेम बैंक NIFTY का चार्ट देखिए, आज वीकली एक्सपायरी भी थी, वीकली एक्सपायरी के देखोगे तो कौन पैसा बनाएगा ऐसे में बताइए जरा। पहली पंद्रह मिनट की ये है, जिसने भी सोचा होगी अरे ये तो नीचे से यहां से गिर रहा है, इसका डिमांड जोन यहाँ है, ये यहां तक आएगा, ये इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं मैं, यहां आएगा, मार्केट तो कहीं नहीं आया, वो पंद्रह मिनट की कैंडल के अंदर ही क्लोज, सॉरी थर्टी मिनट की कैंडल के अंदर ही क्लोज हो गया। तो फर्स्ट थर्टी मिनट्स की कैंडल के अंदर अगर इनसाइड कैंडल बन रही है, उस लेवल के नीचे कोई भी क्लोजिंग नहीं आ रही। एंड जैसे इस लेवल के नीचे फर्स्ट टाइम क्लोजिंग जो है, फर्स्ट थर्टी मिनट की क्लोजिंग फर्स्ट टाइम यहाँ पे आई, तो यहाँ पे एक सप्लाई था, इसमें जोन करते एक छोटा सा आपको टारगेट मिला, बस वो ही मिला है। अदरवाइज अगर इसको ब्रेक करना तो अच्छे से ब्रेक करता, देन रिटेस्ट होता, तब आपको बड़ा टारगेट मिलता, अदरवाइज आपके लिए ये साइडवेज रेंज है फर्स्ट। इसलिए रिटेल ट्रेडर मीन्स NIFTY या बैंक NIFTY तो सबसे ज्यादा ऑप्शन ट्रेडिंग जो करते हैं वो बिल्कुल खत्म हो जाता है, मीन्स कैपिटल चला जाता है, कभी तुक्के से कमाया तो फिर वो चला जाता है, कुछ रहता नहीं है क्योंकि आपको एजुकेशन नहीं है। एजुकेशन अगर आपको चलो मैंने थर्टी मिनट्स भी बता दी, उसके बाद आप एंट्री कहाँ करोगे, जोन्स कहाँ मार्क करोगे, टॉप डाउन अप्रोच कैसे लगाओगे, मार्केट स्ट्रक्चर कैसे जानोगे, एक सीक्वेंस में एजुकेशन है, ऐसे हवा में नहीं करना। First thirty minute equity market के लिए स्पेशली Forex के लिए ऐसा कुछ नहीं है, because of Forex के लिए के अंदर ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, मार्केट को मूव करने के लिए टाइम रहता है, बट इक्विटी के अंदर फर्स्ट थर्टी मिनट की कैंडल के अंदर रेंज के लिए छह घंटे पंद्रह मिनट होते हैं, उसमें तीस मिनट की रेंज के बाद पता चलता है अगले छह घंटे कैसा रिएक्ट करने वाला। अगर फर्स्ट थर्टी मिनट में मार्केट है तो आप उसको कैंडल के अंदर रेंज में है तो उसको ट्रेड नहीं करना है, अवॉइड करना है, अदरवाइज ना तो बाई में पैसा बनेगा ना सेल में बनेगा। देखो क्या हो रहा है रिटेल ट्रेडर के साथ होता है ना ऐसा, जो मैं पहले बताता हूँ कि सर इसके ब्रेकडाउन पे सेल किया, मार्केट ऊपर चला गया, यहां पे जिसने बाई किया मार्केट नीचे चला गया, फिर इसके ब्रेकडाउन पे सेल किया मार्केट ऊपर चला गया, फिर इसके ब्रेकआउट पे बाई किया मार्केट नीचे चला गया, फिर इसके ब्रेकडाउन पे सेल किया मार्केट ऊपर चला गया, फिर इसके ब्रेकडाउन पे सेल किया मार्केट ब्रेकडाउन तो हुआ ही नहीं, फिर वो बीच में क्लोज हो गया, ऐसा ना।
कहने का मतलब जब हमें पूरी एजुकेशन नहीं होती, चीजें नहीं समझ में आती, तब हर वेव के हाई टूटने पे या लो टूटने पे बाई सेल करते। जबकि मैं बोलता हूं कि कभी भी ऐसी ट्रेडिंग नहीं करनी, चाहे ट्रेंडिंग मार्केट हो, 85 to 90% time market pull back लेगा एंड आपको ट्रेड इनिशिएट नहीं करना, आपको अवॉइड करना है। जो भी एनालिसिस करता हूं एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से करता हूं, ताकि सब लोगों को अच्छे से एक एजुकेशन हो एंड सब लोग सीखें, सबको सीखने का हक है। ठीक है, इतना समझ में आता है सबको? ये गोल्डन रूल है, नए लोगों के लिए बोल रहा हूँ, पुराने लोगों को तो सबको मैं सिखा चुका हूँ, वो तो उनके तो क्लासेस हर महीने रिपीट हो रही, बार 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 रिपीट।
Yes sir. जी सर।
यही वर्ल्ड का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे एक एक दो दो तीन तीन साल तक क्लासेस रिपीट करते रहते हैं स्टूडेंट। बाकी कहीं भी नहीं, लोग तो फोन भी नहीं उठाते होंगे आपका, पता नहीं उठाते नहीं उठाते होंगे, सब एक जैसे नहीं होते, बट मैक्सिमम ऐसे ही है। ओके, तो हम क्या करते हैं, एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस करने से पहले अगेन मैं बोल रहा हूँ कि ये जो कि इसका हाई टूटने में बाई कर लिया या फिर इसका लो टूटने पे सेल कर लिया, तो हम उसका क्या तरीका है, क्या तरीका है उसका तरीका है आप हायर टाइम फ्रेम में देखिए। मान लीजिए हम पांच मिनट पंद्रह मिनट में, पांच मिनट में ट्रेड कर रहे हैं या फिर पंद्रह मिनट में ट्रेड कर रहे हैं, तो उससे तीन बड़े टाइम फ्रेम में कैंडल देखिए। इंपॉर्टेंट एंड गोल्डन रूल बता रहा हूं। इंपॉर्टेंट जैसे आप पांच मिनट में देख रहे हो तो आप पंद्रह मिनट, तीस मिनट एंड फोर्टी फाइव मिनट की कैंडल्स को देखिए। अगर मान लीजिए फोर्टी फाइव मिनट की कैंडल एक अंदर है तो उसके अंदर ही अंदर price action हो रहा है, तो वो आपका साइडवेज है। उसके अंदर आप टॉप पे बाय करोगे, बॉटम पे सेल करोगे, दोनों साइड पैसा चला जाएगा। क्लियर है? मान लीजिए आप, आप फोर एक्स में फोर आवर देख रहे हो एंड फोर आवर, फोर आवर की कैंडल के अंदर कैंडल है, तो स्केल्पिंग का तो ट्रेड मिल जाएगा, लेकिन ट्रेडिंग के लिए जाओगे तो दोनों साइड के ऐसा लगेंगे। तो इंपॉर्टेंट है कि आपकी हायर टाइम फ्रेम, जिस टाइम फ्रेम में हम ट्रेडिंग करते हैं उससे तीन बड़े टाइम फ्रेम में अगर आपका इनसाइड कैंडल है, मीन्स उसका range breakout and breakdown है ही नहीं, तो वो मार्केट मूविंग नहीं है, वो एक नैरो रेंज के अंदर, उसमें इनडिसीजन है, ना बाइंग है ना सेलिंग है, जस्ट मार्केट ऐसे रिटेल ट्रेडर कोई बाई कर ले रहा है, कोई सेल कर ले रहा है, थोड़ा ऊपर जा रहा है, कोई नीचे जा रहा है, उसमें कोई अच्छा डिसीजन नहीं है, कोई भी इंस्टीट्यूशन उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं है, एंड बिना इंस्टीट्यूशन के इन्वॉल्व मार्केट मूव नहीं करता है। ये कंप्लीट प्रीमियम ईटिंग डे था। ठीक है, ये बात होगी किसके, एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अभी क्या करते हैं हम, इसलिए मैं बोलता हूँ बैंक NIFTY को आप अवॉइड करके, क्योंकि आप सीख जाते हो तब करिए, बहुत मजा है, बिना सीखे तब तक NIFTY करिए, उतना जल्दी आपका पैसा जाता नहीं है, परसेंटेज वाइज जल्दी गेन होता है NIFTY में एंड जाता कम है। तो एनालिसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो NIFTY का कैंडल कहाँ क्लोज हुई है, इसको ओपन होने दीजिए। शुभम शर्मा बहुत खुश हो रहा है, शर्मा जी बहुत क्लास बहुत है यार हमारी क्लास में, क्या बात है, जिसको देखो शर्मा जी शर्मा जी।
चलो मैं रोज रोज एक ही चीज बता रहा हूं कि NIFTY अपने एक्चुअल डिमांड जोन से दूर है, रोज यही बता रहा हूं। यहां से मार्केट में अच्छी एक ऊपर की साइड का मूवमेंट आएगा। तब तक क्या हो रहा है, जिस लेवल से ब्रेकडाउन आया उसी लेवल से मार्केट गिर रहा है, जो कि मैं परसों भी बता चुका था कि मार्केट इस रेंज में आते ही गिरेगा एंड गिर रहा है, वही चल रहा है। रुकने के लिए अगर लो टाइम फ्रेम में हम देखेंगे, जो कल मैंने आपको रेंज बताई थी 125 मिनट के अकॉर्डिंग, सिंपल एनालिसिस है, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। क्या है, मार्केट नीचे आया एंड मार्केट के तीन जोन है, एक जोन आपका ये है, ये इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, फोर्स के साथ जाएगा तो टूट जाएगा, मीन्स कोई इसका कोई बड़ा अचीवमेंट नहीं है, क्या नहीं है, बड़ा अचीवमेंट नहीं है। मीन्स मार्केट अगर नॉर्मली गैप डाउन खुलता है तो ऊपर अगर नीचे यहाँ पे जाता है तो यहाँ से वापस गिर जाएगा, फिर ये रेंज है। तो बेसिकली आपका रेंज यही है, छह सौ, सात सौ से लेकर के छह सौ पचास आपके छह सौ तक ये रेंज, इस रेंज में बाइंग आएगी। तब तक आपका प्राइस इस रेंज के अंदर हो सकता है इसके अंदर घूमे, हो सकता है इसका ब्रेक करके इसके अंदर घूमे। जब तक इसके ब्रेक नहीं होगा तब तक ट्रेंड रिवर्सल नहीं होगा, still trend is negative. Simple analysis, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। एंड बीच में कभी भी ट्रेड मत करिए, ये जोन जो होते हैं नो ट्रेडिंग जोन होते हैं, या तो अच्छा ट्रेड करना है यहाँ पे करिए, या यहाँ पे करिए, या यहाँ पे करिए, इन लेवल पे according to price action buy sell. Means आपको आता है तो करिए, नहीं आता तो नहीं करिए, तब तक सीखना जरूरी है, सीख के करना है। सिंपल एनालिसिस, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। सिंपली सामने सामने साफ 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 नीट एंड क्लीन दिख रहा है कि मार्केट के एक रेंज के अंदर कि टॉप पे जा रहा है, सेलिंग आ रही है, वो कंटिन्यू कर रहा है, अगेन तो यहाँ जाएगा फिर नीचे गिर जाएगा, ऊपर जाएगा फिर गिर जाएगा, इसके ऊपर क्लोज होगा दिल्ली में तो ब्रेकआउट हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट ये लेवल है, यहाँ पे ट्रेड करिए, अदरवाइज ट्रेडिंग मत करिए NIFTY के अंदर, सिंपल है। एंड बैंक NIFTY आपको वोलेटिलिटी, वोलेटिलिटी डेली अगर आपको अच्छे से समझ में आती है कि आपका सेशन वाइज मार्केट कैसे मूव करता है, थोड़ा price action समझ में आता है, तो बैंक NIFTY आपको ट्रेड करना चाहिए, अदरवाइज न्यू ट्रेडर को बैंक NIFTY हमेशा अवॉइड करना चाहिए। तो NIFTY एंड बैंक NIFTY का एजुकेशन के साथ ये एनालिसिस था, इतना ही। एंड बाकी हम अभी क्लास कंटिन्यू करते हैं, ठीक है।